Hello everyone, welcome to the YouTube channel of Hopes and Dreams Universal School. Subscribe our channel and press the bell icon button to get the notification of our new videos. Thank you.
Hello everyone, class first chapter twenty second चोर की दाढ़ी में तिनका। चैप्टर शुरू करने से पहले मैं आपको बताऊंगी कि फ़ोन का यूज़ आप अपने पेरेंट्स के पास या किसी बड़े के पास बैठ के करेंगे और साथ साथ सुनेंगे और साथ साथ अपनी बुक ओपन करके रीड करेंगे। तो let's start. बहुत समय पहले की बात है, सुंदर नगर में एक सेठ रहता था। कौन रहता था? सेठ। सेठ मीन धनी व्यक्ति। उसका नाम ध्यानचंद था। क्या था नाम उसका? ध्यानचंद। वह नगर के धनी व्यक्तियों में से एक था। नगर मीन शहर, शहर के धनी मतलब अमीर व्यक्तियों में से एक था। घर का सारा काम नौकर चाकर ही करते थे, नौकर लगे हुए थे उसके घर पे। एक दिन उसकी रुपयों की थैली कहीं खो गई। रुपए मीन्स मनी, पैसों की थैली कहीं खो गई। खो गई मतलब गुम गई। सेठ जी समझ गए कि उनके किसी नौकर ने ही रुपयों की थैली चुराई है। उन्होंने चोर को पकड़ने का एक उपाय सोचा। क्या सोचा? उपाय सोचा, प्लान सोचा। उन्होंने सब नौकरों को एक एक छड़ी देकर कहा, जो चोर होगा उसकी छड़ी आज रात अपने आप एक इंच बढ़ जाएगी। क्या कहा? जो चोर होगा उसकी छड़ी आज रात अपने आप एक इंच बढ़ जाएगी। नौकरों से अगले दिन आने को कहा। जिस नौकर ने धन की थैली चुराई थी, थैली मीन्स पोटली, उसे रात को डर के मारे नींद नहीं आई। डर, भय। उसने सोचा कि उसकी छड़ी तो एक इंच लंबी हो जाएगी, क्योंकि उसने चोरी की हुई थी ना, तो उसको क्या लगा कि उसकी छड़ी तो लंबी हो जाएगी और वह आसानी से पकड़ा जाएगा। बस भोर होते ही, भोर मतलब सुबह होते ही उसने अपनी छड़ी एक इंच काट दी, क्योंकि उसको डर था कि मैंने तो चोरी की है, उसकी छड़ी लंबी हो जाएगी, तो उसने अपनी एक छड़ी एक इंच काट दी। छड़ी को लंबा तो क्या होना था, वह अपने सही नाप से एक इंच घट गई। सेठ जी की तरकीब काम कर गई। तरकीब मतलब उपाय, प्लान काम कर गया। चोर अपने आप ही पकड़ा गया।
तो ये हमने चैप्टर रीड किया, है ना। इससे हमें क्या शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी गलत काम नहीं करना चाहिए, है ना, चोरी नहीं करना चाहिए। तो हम आगे कर रहे हैं शब्दार्थ। मैंने आपको चैप्टर में पहले ही बताया है, सेठ का मतलब क्या होता है? धनी व्यक्ति, अमीर व्यक्ति। ये आपको अपनी नोटबुक में करने हैं। नेक्स्ट, नगर, शहर, थैली, पोटली, डर, भय, भोर, सुबह, तरकीब, उपाय। राइट करने के साथ साथ आपको लर्न भी करने हैं। नेक्स्ट, अभ्यास, सिर्फ बोलकर पढ़ना, इनको बोलकर पढ़िए। रुपयों, सुंदर, थैली, व्यक्तियों, तरकीब, छड़ी, पकड़ने, आसानी, चुराई, नींद, इंच। ये सारे वर्ड आपको बोलकर पढ़ने हैं। नेक्स्ट आते हैं निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर बताइए। अब आपको मैंने चैप्टर रीड कराया ना, अब मेरे को आप साथ साथ आंसर बताएंगे। सेठ का नाम क्या था बताइए, क्या था? वेरी गुड, ध्यानचंद। सेठ का नाम ध्यानचंद था। ये आपको अपनी नोटबुक में करने हैं, जैसे जैसे मैम बता रहे हैं वैसे वैसे आंसर राइट करने हैं। ओके, सेठ के घर काम कौन करते थे बताइए, कौन करते थे? वो बहुत धनी व्यक्ति था ना, कौन करते थे? तो आंसर क्या लिखेंगे? सेठ के घर काम नौकर चाकर करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेठ के यहाँ से क्या चोरी हुई थी? ये तो सबको ही पता है। वेरी गुड, रुपयों की थैली चोरी हुई थी ना। तो आंसर कैसे लिखेंगे? सेठ के यहाँ से रुपयों की थैली चोरी हुई थी। लास्ट क्वेश्चन क्या था? सेठ जी क्या समझ गए थे? क्या समझ गए थे? सेठ जी को क्या हो गया था? शक हो गया था, है ना, किसी नौकर पर। सेठ जी का शक अपने किसी नौकर पर गया। ये है आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेठ जी ने चोर को पकड़ने का क्या उपाय सोचा? आप क्या लिखोगे? सेठ जी ने चोर को पकड़ने के लिए अपने नौकरों का को एक एक छड़ी देकर कहा, जो भी चोर होगा उसकी छड़ी अपने आप एक इंच बढ़ जाएगी। ये आंसर मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ। सेठ जी ने चोर को पकड़ने के लिए अपने नौकरों को एक एक छड़ी देकर कहा, जो चोर होगा उसकी छड़ी अपने आप एक इंच बढ़ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, थैली चोरी करने वाले नौकर को नींद क्यों नहीं आई? क्योंकि उसे डर लग रहा था ना। तो आंसर क्या लिखोगे? धन की थैली चुराने के कारण रात को डर के कारण उसको नींद नहीं आई। रिपीट कर रही हूँ दोबारा आंसर, ध्यान से सुनोगे।
धन की थैली चुराने के कारण रात को डर के कारण नींद नहीं आई। चोर ने अपनी छड़ी एक इंच छोटी क्यों कर दी थी? क्यों कर दी थी बताइए? वेरी गुड, क्योंकि उसे डर था ना कि मैं तो चोर हूँ, अगर ये एक इंच लंबी हो गई तो सेठ जी को पता चल जाएगा, है ना। तो आप आंसर क्या लिखोगे? चोर ने सोचा कि उसकी छड़ी एक इंच लंबी हो जाएगी और वो आसानी से पकड़ा जाएगा। यही सोचकर चोर ने अपनी छड़ी एक इंच छोटी कर दी। लास्ट क्वेश्चन है, कहानी के माध्यम से हमें क्या शिक्षा प्रदान की गई है? हमें क्या शिक्षा मिली है ये चैप्टर पढ़कर? इस कहानी से हमें बुरे काम नहीं करने की शिक्षा मिलती है। क्या शिक्षा मिलती है? बुरे काम नहीं करने की शिक्षा मिलती है। ये आपको बुक में भी करने हैं और नोटबुक में भी करने हैं, ठीक। लास्ट आगे दिए गए बॉक्स में से सही शब्द चुनकर रिक्त स्थान भरिए। वह नगर के डैश व्यक्तियों में से एक था। बताइए, ये लिखे हुए हैं ना ऑप्शन, क्या था? वेरी गुड, धनी व्यक्तियों में से। तो फिलअप में क्या आएगा? धनी। उसने चोर को पकड़ने का एक डैश सोचा। क्या सोचा था? वेरी गुड, उपाय सोचा। उसे रात को डैश नहीं आई। क्या नहीं आई? ये तो सबको पता है, नींद नहीं आई। सेठ जी की डैश काम कर गई। क्या काम कर गई? तरकीब काम कर गई। नेक्स्ट, सही वाक्यों पर टिक तथा गलत वाक्यों पर क्रॉस का निशान लगाइए। सेठ जी का नाम गोपी चंद था? नहीं ना, क्या था? ध्यानचंद। तो ये रॉन्ग है ना, तो यहाँ आप क्रॉस लगाएंगे। वह नगर के धनी व्यक्तियों में से एक था। यस था ना, टिक का साइन आएगा। सेठ चोर को पकड़ नहीं पाया, पकड़ तो पाए थे ना, है ना, क्रॉस। चोर आसानी से पकड़ा गया, यस, टिक। नेक्स्ट, सही उत्तर पर टिक का निशान लगाइए। सेठ जी कहाँ का रहने वाला था? बताइए। सुंदर भवन, सुंदर नगर, सुंदर वन या इसमें से कोई भी नहीं? बताइए। सुंदर नगर, यहाँ पे टिक का निशान लगाएंगे। सेठ की कौन सी चीज चुरा ली गई थी? ये तो सबको ही पता है। रुपयों की थैली, कार, छड़ी या घड़ी? रुपयों की थैली, यहाँ पे टिक का साइन आएगा। सेठ के घर में चोरी किसने की? किसने की थी? नौकर ने, भाई ने, मित्र ने या दूध वाले ने? यस, नौकर ने, तो यहाँ पे टिक आएगा। सेठ ने नौकरों को क्या दिया? क्या दिया था? पुरस्कार, इनाम दिया था, सीख, छड़ी या पैसा? क्या दिया था?
छड़ी। वेरी गुड तो छड़ी पे टिक करेंगे। नेक्स्ट हम करेंगे लिंग, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। पुरुष या स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्दों को लिंग कहते हैं। पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द पुल्लिंग तथा स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं। यानी कि पुल्लिंग कौन हो गए? जेंट्स, स्त्रीलिंग, लेडीज़। तो हम कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, वो कर रहे हैं, जिससे आपको क्लियर होगा। इन्हें लिंग बदलना है। यह है नौकर, नौकरानी, क्योंकि ये फीमेल है, फीमेल में कन्वर्ट करेंगे, ये मेल है, नौकर, सॉरी, नौकर, नौकरानी, सेठ, सेठानी, भाई, बहन, चोर, चोरनी, चूहा, चूही, मोर, मोरनी। तो लास्ट निम्नलिखित वाक्यों को लिंग बदलकर दोबारा लिखिए। पहले हमने किया ना, तो उसी की करना है। लड़की दूध पी रही है, इसको हम कैसे बदलेंगे लिंग में? लड़का दूध पी रहा है, यहाँ पे राइट करेंगे, ठीक है। पिताजी समाचार पत्र पढ़ रहे हैं, पिताजी का क्या हो जाएगा स्त्रीलिंग? माताजी समाचार पत्र पढ़ रही हैं। माली पौधों को सींचता है, मालिन पौधों को सींचती है। ये सब आपको अपनी बुक और नोटबुक दोनों में करना है। चैप्टर रीड करके मैम को ऑडियो सेंड करनी है फर्स्ट डे, और जैसे जैसे मैम वर्क देंगे वो कंप्लीट करना है, ठीक है। Thank you so much.